नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब के ज्ञान चक्षु चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे भ्रम की जो आजकल समाज में फैला हुआ है। किसी एक डॉक्टर ने प्रयोग किया था आत्मा के संदर्भ में, उन्होंने aatma ka vajan 21 ग्राम सिद्ध किया था। इसके विषय में बात करते हैं कि यह सही भी है या गलत है। दोस्तों, aatma कोई रूप रंग नहीं होता, अजर अमर है। इसके बारे में हम सुनते आ रहे हैं। शरीर के नष्ट होने के बाद aatma मुक्त हो जाती है, एक नई शरीर के साथ नया रूप ले लेती है। लेकिन इससे aatma का जो निजी आकार है, निजी स्वरूप है, उसका, उसमें कोई पर-, परिवर्तन नहीं आता। योग शास्त्र में बोला गया है चित्र शक्ति अप्रति संक्रमा, यानी कि उसके जो निजी स्वरूप में है कोई संक्रमण नहीं हो सकता, कोई परिवर्तन नहीं हो सकता। इस दुनिया में हर प्राणी का आकार प्रकार अलग अलग है। वेदों की यदि हम माने तो कर्मों के अनुसार जो जो हम कर्म करते हैं उसके अनुसार aatma के जन्म लेने की योनि निर्धारित होती है। इसलिए aatma का पशु या मनुष्य रूप में जन्म लेने के बाद भी उसके आकार परिवर्तन में, आकार परि-, प्रकार में कोई अंतर नहीं आता। और स-, व्यक्तिगत रूप से वो aatma जो है वो एक ही स्वरूप रखती है सर्वदा। गीता में बताया गया है aatma के विषय में यह नाश रहित है और अविनाशी का विनाश करना किसी के लिए संभव नहीं है। तो जिस वस्तु का, जिस द्रव्य का विनाश नहीं किया जा सकता, उसके साथ छेड़खानी करके उसका आकार परिवर्तन भी संभव नहीं है। गीता में ये aatma के आकार के विषय में भी बताया गया है कि परिणाम प्राणी का शरीर चाहे किसी भी आकार का हो, लेकिन उसकी aatma जिससे वह चल रहा है वह इतनी छोटी है जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। यदि हम बाल के अग्रभाग, जो बाल की अणी होती है, उसके दस हज़ार भी टुकड़े कर दिए जाएं तो वो भी जो है aatma के आकार से बड़ा ही होगा। aatma उससे भी सूक्ष्मतम है। उस समय जो है सूक्ष्मदर्शी या नैनो टेक्नोलॉजी वगैरह नहीं रही होगी, रही होगी तो विशेष विशेष व्यक्तियों के हाथों में होगी। जन सामान्य को उदाहरण देने के लिए साधारण एग्जाम्पल्स का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा aatma के भार के विषय में भी ऐसी मान्यता है कि यह इक्कीस ग्राम की होती है। ये मान्यता का आधार जो है वो एक्सपेरिमेंट है, उसके विषय में आपको बताने जा रहा हूँ। अध्यात्म में aatma को अजर अमर माना गया है, लेकिन इसके आकार प्रकार और भार के विषय में विशेष चर्चा कहीं नहीं आई है। उन्नीस सौ इक्यानवे में एक डॉक्टर के द्वारा किए गए एक प्रयोग के अनुसार पूरे शरीर में aatma का कुल भार इक्कीस ग्राम होता है, यह सिद्ध किया गया। डॉक्टर डंकन मैकडोगल द्वारा किए गए इस प्रयोग में हॉस्पिटल में मरने की स्थिति में पहुंच चुके मरीजों को भार मापने वाली एक खास प्रकार की मशीन फेयरबैंक्स वेट स्केल पर रखा गया, उसका कुल भार नोट किया गया। देखा गया कि मरने के ठीक बाद उस स्केल पर उसके वजन में कितना अंतर आ पाया। इसी आधार पर यह निष्कर्ष निकाला गया कि aatma भार रहित नहीं होती है, बल्कि इसका वजन कुल इक्कीस ग्राम है। हालांकि यह भी पूरी तरह से स्थापित नहीं है, एक बहस का विषय माना जाता है। दोस्तों, अब ध्यान देने लायक बात क्या है, कि संसार में ऐसी कोई जगह नहीं है, कोई स्थान नहीं है जहाँ वाष्पीकरण ना होता हो। सभी जानते हैं कि शरीर के भीतर प्राणवायु भी होती है और जल तत्व भी होता है और भी तत्व शरीर के अंदर सारे हैं। तो वाष्पीकरण के द्वारा चाहे कितना भी अल्प समय हो, प्रत्येक क्षण शरीर से वाष्पीकरण होता रहता है। जब शरीर जीवित होता है तो उस समय वाष्पीकरण क्या वजह होता है, शरीर की भीतर की जो जठराग्नि है वो शरीर को गर्म करती है, वाष्पीकरण होता रहता है, घटता रहता है। हम सवेरे भोजन करते हैं, शाम तक हमारा वज़न घट जाता है, सवेरे भोजन पे एक किलो बढ़ जाता है, आधा किलो बढ़ जाता है, शाम तक फिर घट जाता है। तो ये सब वाष्पीकरण के द्वारा होता रहता है, कैलोरीज बर्न होती हैं। मरने वाले के साथ ऐसा नहीं है, मान लिया, पहली बात तो ये कि मरने के निकट उन्होंने वज़न मापा था, ऐसा तो है नहीं कि एक क्षण पहले मृत्यु के वज़न ने नोट किया और तत्क्षण वो मर गया हो। तो उसके दौरान वाष्पीकरण की प्रक्रिया हुई है, that means तो सीधा सा है कि उससे जो है वो उसकी जठराग्नि के द्वारा वाष्पीकरण हुआ। दूसरी बात यह है कि वातावरण होता है, वो जो कोई भी मृत चीज़ है, चाहे वो लकड़ी हो, मनुष्य हो, प्राणी हो, उनका अपघटन करता रहता है। अपघटन की प्रक्रिया वायु से शुरू होती है और मृतिका तक मिट्टी में जो है वो परिवर्तित करती है, लेकिन आरंभ वायु में ही होता है, वायु से ही अपघटन आरंभ होता है। तो चाहे कितने भी अच्छे वातावरण में रख लें तो शरीर का अपघटन आरंभ हो चुका होता है। एक एक क्षण में जो है एक एक परमाणु गिरते रहते हैं। तो हम ये नहीं कह सकते कि वो जो इक्कीस ग्राम वजन कम हुआ वो आत्मा का था। प्राणवायु शरीर से निकलती है, उसका भी अपना निजी भार होता है। दूसरी बात उसके साथ है वाष्प या जो और शरीर में जलीय द्रव्य होते हैं वो बाहर निकलते हैं। तो ये जो इक्कीस ग्राम का वजन इतना मेजर नहीं है जिससे हम ये कह सकें कि जो वाष्पीकरण की प्रक्रिया के द्वारा, अपघटन की प्रक्रिया के द्वारा इतना नहीं घट सकता है। तो हमें ये नहीं मानना चाहिए कि आत्मा का निजी स्वरूप वैज्ञानिक ने, डॉक्टर ने जो एक्सपेरिमेंट किया कुल इक्कीस ग्राम वजन कम हुआ। इक्कीस ग्राम वजन कम होने के सैकड़ों कारण हो सकते हैं दोस्तों। तो हमें यह मन से ये धारणा निकाल देनी चाहिए कि aatma ka vajan सामान्य चीज़ों से मापा जा सकता है। धन्यवाद। आपको जानकारी सही लगी हो तो आप शेयर कीजिए, नहीं लगी हो तो भी आप कमेंट में हमें ज़रूर बताइए। ओम।